सत्य से धरती खड़े, सत्य से खड़े आकाश, सत्य से सृष्टि उपजे, कहे हैं गुरु घासीदास। नमस्कार, चर्चा में आपका स्वागत है। मैं हूं अंकुर शुक्ल। आगामी 18 दिसंबर को गुरु घासीदास जी की जयंती मनाई जाएगी और सतनाम पंथ को मानने वाले इस माह को गुरु माह के रूप में मनाते हैं और पूरे माह भर इस जयंती को मनाते हैं। आज हमारे साथ चर्चा में इसी विषय पर बात करने के लिए मौजूद हैं यशवंत सतनामी जी, जो कि अपने लोकगीतों के माध्यम से सतनाम पंथ का प्रचार करते हैं और इसके अलावा समाज में उपस्थित कुरीतियों और पाखंड के विरुद्ध लोगों को जागरूक करने का काम करते हैं। सतनाम यशवंत जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
जी जी जी, आपका वो बहुत बहुत धन्यवाद।
यशवंत जी, 18 दिसंबर को जयंती मनाई जाएगी। हर साल ये जयंती मनाई जाती है गुरु घासीदास जी की।
जी जी।
लेकिन जो सतनाम पंथ से अलग लोग हैं उनमें एक कौतूहल का विषय होता है कि क्यों, मतलब कब से इस जयंती की शुरुआत की गई और इस जयंती का क्या महत्व है, इसके अलावा इस जयंती के उपलक्ष्य में क्या-क्या कार्यक्रम होते हैं, इसके बारे में जानना चाहें।
जी, पहले जो आपने जो एक बहुत ही बेहतरीन जो आपने जो दो लाइन कही है उसमें थोड़ा सा मैं संशोधन करना चाहूँगा।
जी,
दरअसल ऐसा कहा गया था कि सत्य से ही धरती है और सत्य से ही आकाश, क्योंकि धरती तो सूर्य के चारों ओर चक्कर काटती है।
जी
तो यह गुरु बाबा घासीदास जी जो है, विज्ञान से उनको अलग नहीं किया जा सकता।
जी।
वो विज्ञान से जुड़े हुए व्यक्ति थे। उनका हर विषय, हर चीज़ों में उनका जो अध्ययन रहा है, और जब भी लोगों के बीच में अपना अपने विचार रखते थे तो वो तथ्यों के आधार पर रखते थे। वो जैसे अभी आपने बताया कि पाखंडवाद के विरुद्ध थे, तो ये भी तो एक पाखंड ही है। यदि हम विज्ञान को यदि एक तरफ रख दें और केवल अपने मन की बातें कहें तो ये संभव नहीं होगा। तो गुरु बाबा घासीदास जी के साथ में यदि ऐसा जोड़ा जाता है कि सत्य से धरती खड़ी, सत्य से खड़ा आकाश, ना आकाश खड़ा है ना धरती खड़ी है, धरती तो चारों ओर सूर्य के चारों ओर चक्कर काट रही है। तो गुरु बाबा घासीदास जी का ये सिद्धांत, इसमें थोड़ा सा हमें ऐसा बोलना चाहिए जहाँ तक मैं समझ पाता हूँ। अब जहाँ तक बोले आपकी गुरु बाबा घासीदास जी के जयंती का, जैसे अन्य पंथ के लोग, अन्य समाज के लोग, यानी उसमें कौतूहल का विषय होता है, तो निश्चित रूप से कौतूहल का विषय जो बनाने वाले जो शख्स रहे हैं, गुरु बाबा घासीदास जी के जयंती को तो हमारे पूर्वज बहुत पहले से मना रहे हैं।
जी।
वो गाना भी गाया करते थे, अपने ढंग से गाते थे, मस्त थे। लेकिन जब गुरु बाबा घासीदास जी की जयंती की जहाँ तक शुरुआत की बात है, तो इतिहासकार तो मैं नहीं हूँ, बहुत साधारण व्यक्ति हूँ मैं।
जी।
तो इतिहास वेत्ता हम वेत्ता हमारे समाज में बहुत लोग हैं, बहुत इसके विषय में बहुत अच्छे जानकार लोग हैं। लेकिन मैं अपने पूर्वजों से जो सुना हूँ, अपने बुजुर्गों से जो सुना हूँ, तो उस आधार पे चूंकि उस बुजुर्ग के परिवार से भी जुड़ा हुआ हूँ, ऐसे शख्स, ऐसे महापुरुष हुए, उनका नाम है दादा नकुल ढेढ़ी। वो गांव भोरिंग के रहने वाले हैं। उनका जन्म जो हुआ था 12 अप्रैल सन 1914 को।
और उन्होंने बहुत ही अल्प आयु में एक संत हुए थे यहीं छत्तीसगढ़ में, उस संत के साथ में उनका एक सानिध्य रहा दादा नकुल ढीढ़ी के साथ में। तो सन 1938 में 18 दिसंबर सन 1938 को अपने गांव भोरिंग में ही गुरु बाबा घासीदास जयंती की शुरुआत की उन्होंने। तो ये हमने सुना है। तो शुरुआत ऐसे हुआ, तो फिर धीरे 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 लगातार गुरु बाबा घासीदास जयंती उन्होंने अपने जीवन काल तक, जीवन पर्यंत सन 1975 तक उन्होंने मनाया।
जी।
लेकिन सिर्फ एक वर्ष जब अपना जो युद्ध हुआ बांग्लादेश और भारत के बीच में 1971 में, सिर्फ उसी समय जयंती हम नहीं मना पाए थे, लेकिन उन्होंने बहुत ही अपने जीवन पर्यंत मनाया और उसका इतना विशाल रूप हुआ कि पैंसठ देशों में भी वो वो जयंती का जो एक जो स्वरूप जाना चाहिए, पहुंचना चाहिए, वो पंथी के माध्यम से पहुंचा।
जी।
तो ये जो है ऐसा मैं समझता हूँ अपने बुजुर्गों के ज्ञान के हिसाब से, उनके बताए हुए मार्ग के हिसाब से।
जी। जी।
जी।
यशवंत जी, तो आपने जयंती के बारे में बहुत ही मतलब एक अच्छी जानकारी दी है हमें।
जी जी।
अब जैसा कि आप लोकगीतों से जुड़े हुए हैं तो आपसे चाहेंगे कोई छोटा सा कुछ सुनना चाहेंगे हमारे दर्शकों के लिए?
जी जी, मैं बताना चाहूँगा और हमारे आ, पूरे मानव समाज को बताना चाहूँगा, छत्तीसगढ़ के तमाम लोगों को बताना चाहूँगा। हमारे बुजुर्गों ने बहुत ही बेहतरीन एक बहुत पारंपरिक भजन और गीत गाया करते थे। मोला कठिन कल्पना मा डारे साहेब, मोला कठिन कल्पना मा डारे साहेब, मोला कठिन कल्पना मा डारे, मोला कठिन कल्पना मा डारे साहेब, मोला कठिन कल्पना मा डारे साहेब, मोला कठिन कल्पना मा डारे, मोला काबर दिए तारे साहेब, मोला कठिन कल्पना मा डारे साहेब, मोला कठिन कल्पना मा डारे। पहली पंथ मोरे घर छोड़ाए, पहली पंथ मोरे घर छोड़ाए, घर छोड़ाए साहेब घर छोड़ाए, ए वंश नाश कर डारे साहेब, मोला कठिन कल्पना मा डारे साहेब, मोला कठिन कल्पना मा डारे। ये बहुत ही सुंदर पारंपरिक जो गीत हमारे जो बुजुर्ग गाया करते थे, तो ये हमारे बुजुर्गों से ही हमने सुना है, यही यहीं से शुरुआत हुई थी।
जी जी। बहुत ही खूबसूरत दो पंक्तियाँ आपने सुनाई हैं और अच्छा, एक बहुत ही मतलब जैसा कि आपने बताया अभी कि दूसरे पंक्तियों मतलब पंथों को या दूसरे समाज के लोगों को एक कौतूहल का विषय है, इसके बहुत सारी चीज़ों में है सतनाम पंथ को लेकर, वैसा ही कौतूहल का विषय है जैत खाम।
जी जी जी। जी जी।
जी, जैत खाम के बारे में थोड़ा जानना चाहेंगे आपसे, क्योंकि गिरौदपुरी में सबसे बड़ा जैत खाम बनाया गया है और जैत खाम भी अपने आप में कौतूहल का विषय है, क्योंकि उसे किस क्या उद्देश्य है जैत खाम का और मतलब उसके बारे में बताइए।
जैत खाम सार्वभौमिक है, सर्वकालिक है, केवल छत्तीसगढ़ में ही नहीं, सिर्फ उसके आकार और स्वरूप को हम देख करके नहीं कर सकते कि जैत खाम ही एक यहाँ का एक पहचान है। जैत खाम संसार के लिए है, विश्व के लिए है, हर मानव के लिए है। उसका जब जैत खाम हम सीधा देखते हैं, उसमें झंडा जब फहरता है तो वो हमें आकर्षित करता है कि ये हमारी पहचान है, हम इसी तरह से खड़े रहें, अडीग, निश्चल भाव से, प्रेम से, बिना कोर कपट। ये जो खड़ा होता है ना, वो बिल्कुल बिना कोर कपट के, बिना छल छिद्र के, तो वो एक पहचान होता है, हर मानव समाज के लिए है।
जी।
तो जहाँ तक वैसा मैं समझता हूँ, इसलिए एक स्तंभ के रूप में है। और भी अनेक धर्मावलंबी हैं, वे भी अपने स्तंभ बनाते हैं, खड़ा ही रहता है, उनके झंडे में कलर में अलग-अलग हो सकता है, रंग अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन प्रकृति का ही रंग है।
जी। जी।
चाहे हम सफ़ेद को धारण करें, चाहे गेरुए को धारण करें, चाहे पीले वस्त्र को धारण करें, चाहे लाल वस्त्र को धारण करें, इसी धरती से है, जुड़ा हुआ है।
जी।
सूर्य के सार, सात रंग है, हमें पता नहीं चलता है, तो उसी सात रंगों से ही मिश्रण है।
जी।
तो हम किसी को एक जैत खाम को कोई एक धर्म पंथ से जोड़ के नहीं देख सकते।
जी।
सिर्फ हमारे मन के, मन में जो विकृतियां हैं, सोच है, सोच बदलने की जरूरत है। फिर हमें हर जगह पे अपना ही नजर आएगा, जहां तक मैं समझता हूँ।
जी।
ये मेरा अपना एक सोच है, ये छोटी सोच से मैं बोल रहा हूँ।
जी।
जी जी।
जी, जी। आ, इसके अलावा एक मतलब बात ये भी है कि जैत खाम के को बनाने के पीछे मतलब क्या उद्देश्य है और क्या महत्व है सतनाम पंथ में उसका?
मैं तो अभी बताया ना, मैं अलग अलग हमारी सोच हो सकती है, उसमें आकार अलग हो सकते हैं, झंडे के कलर रंग अलग हो सकते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ ये सार्वभौमिक है।
जी। मतलब ये एक जी।
हर लोग हर जगह पे, हर पंथ, हर धर्म में, सिख धर्म भी, भी तो है, आप देखे होंगे वो भी खड़ा हुआ है, है ना।
जी, जी, जी।
उसके झंडे के आकार में हो सकता है परिवर्तन हो, मुस्लिम धर्म में है, हिंदू धर्म में भी है, हमारे सभी धर्मों में है।
जी।
सिर्फ उसके नाम, नाम, नाम का परिवर्तन होना या नाम को हम अलग-अलग बोलना, इसे ही हम ये नहीं कह सकते कि अलग नाम पुकार देने से, अलग नाम बोल देने से वो कुछ अलग हो गया, उसके सिद्धांत अलग हो गए, विचार अलग हो गए, ऐसा मैं समझता हूँ।
जी।
चूँकि मनुष्य हैं हम, हमें मनुष्य कहा जाता है, हमारे छत्तीसगढ़ी में हम मनखे बोलथन, <laughs> है ना?
जी।
तो मैनखे बोलने से हमारा स्वरूप तो नहीं बदला, हमारे व्यवहार तो नहीं बदल गए, हमारे देखने का तरीका तो नहीं बदल गया, हमारे सोचने का तरीका तो नहीं बदल गया।
जी।
हम जब बोलते हैं, जब हम मुस्कुराते हैं, हम मुस्कुराते हैं, संसार के सारे मानव को देख लीजिए, चाहे किसी भी धर्म और मजहब और पंथ के हों, हमारे मुस्कुराने का तरीका एक ही है, कोई अंतर नहीं है, तिल भर अंतर नहीं है।
जी। जी।
जब हम किसी को घूरते हैं तो घूरने का भी तरीका एक है, वो धार्मिक आधार पे नहीं है, या उसकी जाति बन गई तो वो इस धर्म के मानने वाले हैं, या इस जाति या इस पंथ के मानने वाले हैं।
जी।
तो हमारी भाषा में, मुस्कुराने में, देखने में, व्यवहार में बहुत परिवर्तन नहीं है, बिल्कुल परिवर्तन नहीं है। हमें भी नींद आती है, हैं?
जी।
हमें भी प्यास लगती है, हमें भी भूख लगता है, तो तमाम लोगों को लगना है, ये तो मनुष्य का आचरण है, व्यवहार है।
जी। जी।
जी।
सही कहा यशवंत जी आपने। अच्छा, अगर हम लोग बात करें घासीदास जी के उद्देश्यों के बारे में, तो उनके उद्देश्य जो और उपदेश वो आज समाज में कितने प्रासंगिक हैं और क्या समाज उनके हिसाब से आगे बढ़ रहा है?
जी जी। जी। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न को आपने अभी <laughs> आ, मेरे सामने रखा है।
जी।
जहाँ तक मैं समझ पाया हूँ, हमारे बुजुर्गों के द्वारा जो आ, संघर्ष किया हुआ है, उनकी गाथा है, वे जो किए हैं, काम किए हैं मानव समाज के हित में, गुरु बाबा घासीदास जी, तो पहली बात तो गुरु बाबा घासीदास जी ने इस देश में मानव को मानव के बीच में लाने का प्रयास किया, इंसान को इंसान का दर्जा दिया। ये महत्वपूर्ण है। मेरे ही पूर्वज, मैं छठवां पीढ़ी हूँ, मेरे दादाजी का नाम है उभली, उनके पिताजी का नाम था चमार राय, उनके पिताजी का नाम था घोंडुल, उनके पिताजी का नाम था सहदेव।
जी।
तो हमारे सहदेव जो दादा के दादाजी हुए थे, वे धमतरी जिला है, वहाँ पे धोबनपुरी कमल पलारी के गांव है, वहाँ से हमारे पूर्वज 220 वर्ष पहले वहाँ से छोड़ करके हमारे गांव तेलासीपुरी में आए हुए थे, जो गुरु बाबा घासीदास जी, गुरु अमरदास बाबा, गुरु बालकदास जी का कर्म भूमि रहा है।
जी।
वे वहीं काम किए, वहीं अपने जीवनचर्या को चलाए हैं।
जी।
गिरौदपुरी में तो बहुत अल्प समय में गुरु बाबा घासीदास जी का समय रहा है। वे तपस्या किए, उन्हें जब ज्ञान ज्ञान मिला, ज्ञान अर्जित किए, उन्हें लगा कि इस पेड़ पौधों के बीच में मैं किसे किसे क्या ज्ञान बताऊं, क्या बताऊं, लोगों को क्या समझाऊं।
जी।
तो उन्होंने फिर एक लोगों के बीच में जहां आबादी है, मनुष्य की आबादी है, ऐसे लोगों के बीच में आकर के जब उन्होंने उपदेश दिया, अपना विच, अपने विचार रखे कि हे मानव, हे इंसान, हम सब बराबर हैं, हमारे रंग अलग हो सकते हैं, हमारी भाषा बोली में अंतर हो सकता है, लेकिन हम सब माना है, क्योंकि मनुष्य जो है हम अपने माँ के गर्भ में ही रहे हैं और गर्भ से आए हैं। एक ही तरीका से आने का, इस दुनिया में धरती में आने का तरीका तो एक ही है, कोई अंतर तो है नहीं। हमारी माँ भी और आपकी माँ भी और तमाम मनुष्य की माँ जो है, जब अपने गर्भ में रखती है तो नौ महीने दस महीने ही रखती है, उसके बाद ही हम धरती में आते हैं।
जी।
तो ये जो बहुत ही बहुत बेहतरीन जो उनका स्पीच रहा है, उन्होंने जो ऐसे समाज को, मानव समाज को जब बताया है, तो हमारे गांव में वही बता रहा था कि जब वहाँ धमतरी जिला से जब आए थे हमारे पूर्वज लोग, तो वो साहू समाज के थे, जिसे हम छत्तीसगढ़ी में तेली भी बोलते हैं।
जी।
तो दरअसल हमारा जो मूल जो गोत्र है सोनबरसा है। अभी मैं यशवंत सतनामी जरूर लिखता हूँ, तो मूल लोगों को कौतूहल, जैसे आप कौतूहल शब्द का प्रयोग किए थे, सोनबरसा लिखने में भी कौतूहल का विषय होता था लोगों के बीच में।
जी। जी।
जब मैं पंथी गीत गाता था, भजन गाने गाता था, सोनबरसा बोलता था, तो ये सोनबरसा किस में आता है? तो जाति जो है, जाति जो है, जाति नहीं बोलते हैं कुछ लोग, विद्वान लोग, सही बात है तो, लेकिन फिर भी हम सहज भाव से स्वीकार किए।
हाँ। जी।
सतनामी समाज एक ऐसा समाज है जो हमारे तेली लोगों को सहज भाव से स्वीकार कर लिए। ये कितनी बड़ी बात है, स्वीकार कर लिए, रोटी बेटी शुरू हुआ, आज हम सतनामी कहला रहे हैं। ये कितना, यानी इतना महान ये पंथ धर्म है सतनाम पंथ, जिसमें हर जाति पंथ के लोगों को मिला मिला करके अपने में मिला लेते हैं, अपने सहज भाव से मिला लेते हैं, उसमें किसी भी प्रकार से दुराभाव, द्वेष, ईर्ष्या नहीं रखते।
जी। जी।
ये है गुरु बाबा घासीदास जी का असली जो हमें जो संदेश दिए हैं, जो उन्होंने जो काम किया है, मानव को मानव के साथ जोड़ा है, तो हम उनके ऋणी हैं।
जी।
<laughs> जी
यशवंत जी, मनखे मनखे एक समान का संदेश दिया था गुरु घासीदास जी ने, और जो उन्होंने संकल्पना बनाई थी समाज को लेकर, सतनामी पंथ को लेकर, वो क्या समाज उसी हिसाब से आगे बढ़ रहा है आज?
बिल्कुल बिल्कुल। अभी मनखे मनखे एक बरोबर का ही सिद्धांत चल रहा है अभी सतनामी समाज में। हम किसी भी समाज की लड़कियों को जब लाते हैं, आपको बहुत ही आश्चर्यजनक मैं बताना चाहूँगा एक बातें, घटनाएं, हजारों अन्य समाज की हमारी माताएं बहनें सतनामी समाज के लड़कों के साथ में शादी, हजारों, गिनती नहीं है।
जी। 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 जी।
और हमारा जो परिवार होता है, समाज होता है, सतनामी समाज, तो उसको सहज भाव से स्वीकार करते हैं हमारी बेटियों को, उन बेटियों को।
जी।
लेकिन एक अफसोस का विषय है, और इसलिए अफसोस का विषय कह रहा हूं क्योंकि जब हमारी भी बेटियां गई हैं अन्य समाज में, लेकिन वहां क्या होता है तो वो पुरुष जो शादी किया है वो तो स्वीकार कर लेते हैं, लेकिन उनका पूरा परिवार है, उनका समाज है, स्वीकार नहीं करते हैं।
जी। जी। जी।
किसी भी धार्मिक कार्यों में, शादी में, मरनी हरनी में, छठी बरही में, उन बेटियों को जो हमारी बेटियां गई हैं, सतनामी समाज की बेटियां, उनको लोग स्वीकार नहीं करते हैं।
जी।
तो ये मिटना चाहिए और यही गुरु बाबा घासीदास जी का उद्देश्य रहा था।
जी बिल्कुल।
इसलिए गाना जो अपन हमारे एक बुजुर्ग गाया करते थे, एक बहुत ही सुंदर गाना इसी विषय पे कि भाई मनुष्य में जातियां नहीं होती, जातियां होती हैं पशु पक्षियों में।
हाँ।
तो मैं गाना गाया था आज से 2002 में, उसकी रिकॉर्डिंग भी हुई थी।
जी। जी।
मनखे के का चिन्ह है जात, मनखे के का चिन्ह है जात, और सब उतरे एक घाट, ते तो छुआ छुतमा जिंदगी ला बीता डरे रे मानुस मुरग गंवार, ते तो भाई ला भाई संग लड़ा दिए रे मुरक तेहा गंवार। ए मनखे के का चिन्ह है जात, और सब उतरे नी के घाट, ते तो छुआ छुतमा जिंदगी ला बीता डरे रे मारुख मुरग गंवार, ते तो भाई ला भाई संग लड़ा डरे रे मानुस मुरग गंवार। जाति पक्षी मा जरूर तोता मैना यो मजूर, जाति पक्षी मा जरूर कौआ गिद्धा यो गडूर, जाति पक्षी मा जरूर सोलही कोकड़ा यो तीतूर, ए मन एके रुख मा सुनताला मढ़ा डरिन रे मानुस मुरग गंवार, ए मन एके रुख मा खोंधराला बना डरिन रे मानुस मुरग गंवार। ए जाति जानवर मा जरूर हाथी घोड़ा यो लंगूर, जाति जानवर मा जरूर शेर भालू यो लंगूर, जाति जानवर मा जरूर कोलिया कुकुर यो कुकुर, ए मन जंगल में राज चला डरिन रे मानुस मुरग गंवार, ते तो भाई ला भाई संग लड़ा दिए रे मानुस मुरग गंवार। ये मनखे के का चिन्हा है जात, सब उतरे के घाट। ये अपन
यशवंत जी, बहुत बहुत खूबसूरत पंक्तियाँ सुनाई हैं आपने और ये बहुत अच्छा संदेश दे रही हैं, एक समान मनुष्य एक समान है और इस समानता का संदेश देती हुई हैं।
जी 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 जी
आ, एक और सवाल है इसमें ही कि आज सतनाम पंथ एक जाति में सिमट कर रह गया है और एक पंथ का एक जाति में इस तरह से सिमट कर रह जाने से समाज पर इसका क्या असर है होता है?
जी जी, मैं समझता हूँ जाति में सिमट के, मेरी समझ में सिमट के नहीं रह गया है, इसका विस्तार हुआ है।
जी।
आज छत्तीसगढ़ में हम केवल निवासरत थे पहले सतनामी समाज।
जी।
आपको आश्चर्य होगा कि असम में हमारे 9 लाख लोग सतनामी लोग हैं, दिल्ली में कम से कम 10 लाख लोग सतनामी लोग हैं, कलकत्ता में है 2 लाख के आसपास।
हम्म जी।
पूरे भारत में सतनामी समाज बृहत है।
जी।
और गुरु बाबा घासीदास जी के दृष्टिकोण से हम देखें देखें तो हम तो 7 अरब सतनामी समझते हैं अपने आप को। हम पूरा मानव समाज सतनामी है, केवल हमारी धारणाएं अलग हो सकती हैं।
जी।
उसके बहुत गहन विषय है। इस विषय पे हमारे विद्वान लोग बताते भी हैं, इन बातों पे मैं नहीं जाना चाहूँगा, लेकिन हमारी दृष्टिकोण मानव मानव एक है। हम सिमट के रह जाते तो आज पैंसठ देशों में आज देखिए हमारे एक बेहतरीन कलाकार हुए हैं, दिवंगत हो चुके हैं, देवदास बंजारे जी। उन्होंने पैंसठ देशों में पंथी नृत्य दिखाया है। लोग बाग उसको गला लगा, गले लगा करके सहृदयता का साथ स्वीकार करते थे। आज भी आज भी हर त्यौहार में, हर जगहों पर आप देखेंगे, हर त्यौहार में जहाँ कहीं भी हमारे जो सांस्कृतिक कलाकार लोग जब मंच में उतरते हैं, चाहे कोई भी मंच में हो, केवल ऐसा नहीं है कि केवल गुरु बाबा घासीदास जयंती के समय हो, हर मंच में पंथी के बगैर तो कोई कार्यक्रम ही माने अधूरा सा महसूस करते हैं लोग बाग। बड़े कौतूहल से दर्शक दीर्घा में बोला जाता है, चाहे वहां पे दुर्गा बैठाया जाए, चाहे गणेश की पूजा हो, लेकिन जब मंच में कलाकार उतर जाते हैं, एक पंथी हो जाए भैया तो पंथी को हम अलग नहीं कर सकते, ये कोई अलग भी नहीं है।
जी, जी।
हमारे बुजुर्ग जो है दरअसल इसको पंछी बोलते थे, ये पंथी नहीं था पंछी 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 डांस है दरअसल।
जी,
पक्षियां जो है ना, जब वो डांस करती, प्रकृति से ही तो सीखा है।
जी,
तमाम लोग मनुष्य जो जातियां हैं, हम पशु पक्षियों से सीखे हैं। हमें घर भी बनाना नहीं आता था, कीड़े मकोड़ों से हमने सीखा है। पक्षियां जब अ, कोई चारा चारा खा करके कोई लकड़ियां लाते थे, घास फूस के पत्ते लाते थे, पेड़ पौधों में घास फूस के बनाया करते थे, उनको ही देख करके मनुष्य ने घर भी बनाना सीखा।
जी।
पक्षियों से ही हमने डांस सीखा, पक्षियों से हमने गीत सीखा, नदियों के लहरों से हमने गीत और संगीत सीखा, वहीं से गीत और संगीत प्रस्फुटित हुआ है।
जी।
तो तमाम जो मनुष्य जो है अलग अलग जगहों पर अपने अपने ढंग से गीत और संगीत को ढाल लिए, उसका स्वरूप जो है भले एक, लेकिन संगीत को हम सार सात स्वरों का ही तो माना गया है। चाहे आप संसार के किसी कोने में जाइए, सात स्वर से आठ स्वर नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जो हम पंथी चाहे नाचते हों, चाहे गाते हों, चाहे बजाते हों, तो हम अपनी खुशी के लिए गाते बजाते हैं। कोई भले हम उसको एक समाज तक सीमित कर देते हैं, तो ये हमारी गलत धारणाएं हैं, उसको हमें सहज भाव से स्वीकार करना चाहिए, ऐसा मैं समझता हूँ। जी।
यशवंत जी, आज भी सतनाम पंथ में गुरु प्रथा देखी जाती है।
जी।
आ, इसका क्या महत्व है?
गुरु प्रथा तो हम सहज भाव से स्वीकार कर रहे हैं, लेकिन हमने एक कोई आ, एक प्रमुख गुरु हमने अभी तक से गुरु बाबा घासीदास जी के बाद में नहीं बनाया, लेकिन समाज विचार कर रहा है कि एक हमारा कोई गुरु हो।
जी।
अभी तक से विचार नहीं किया गया है, चूंकि हर पंथ हर धर्म में गुरु है और गुरु की ही महत्ता है।
जी।
गुरु को तो आप आप अच्छी तरह से जानते हैं, संसार जानता है।
जी।
यहाँ पे बड़े बड़े देवी देवता और भगवान भी हुए हैं धरती में, वे भी गुरु को महत्व दिए हैं।
जी जी। जी।
और इसका एक जीता जागता उदाहरण मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ गीत के ही माध्यम से।
जी।
बहुत पारंपरिक गीत है जी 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 हाँ गुरु के ही बारे में है।
मैं कहने ही वाला था कि दो लाइन मुझे दो पंक्ति और जी।
बहुत पारंपरिक भजन है ये तेलासी से हमारे बुज़ुर्गों के द्वारा निकाला निकला हुआ भजन, उनके मुँह से कुछ के, उनके कंठों से निकला भजन है।
जी।
और ये भजन सिर्फ़ तेलासीपुरी से निकला है।
जी।
और ये पूरा अभी बड़े पैमाने पे गाया जा रहा है, बजाया जा रहा है। जिया जंत के भार बोहिया ये नेतला ने सतजुग के जी। जिया जंत के भार बोहिया ये नेतला ने सतजुग के जी। जम राजा ला बधे बर आए, जम राजा ला बधे बर आए, का चीजा खंगे तोरे घर के गोसाई छापी रहिबे, कतेक दिन देह धरी के। इही दरी लालाज राखो संत के, प्रगट हो जाबे तोरे कीर्तन चली। पार बरम बगुसारे गोसाई छापी रहिबे, कतेक दिन देह धरी के। फिर अंतरा में क्या कहते हैं? ए मैंताला मारो मनसाला लूटाओ गर्भनवा सबो जम के जी। ए मैंताला मारो मनसाला लूटाओ गर्भनवा सबो जम के जी। चार जुग गुरु के चरणों में थकी गए, चार जुग गुरु के चरणों में थकी गए, राज करो मन सुखे, गोसाई छापी रहिबे कतेक दिन देह धरी के। यही दरी लालाज राखो संत के, प्रगट हो जाबे तोरे कीर्तन चली। चारों जुग गुरु के चरणों में थक गए, राज करो मन सुख के। ये गुरु प्रथा केवल एक समाज एक पंथ में नहीं है, सदियों से है।
जी।
और गुरु असली गुरु कौन है, इसको भी हम माता ही पिता असली गुरु है, उनसे ही हम सारी चीजें सीखते हैं।
जी। जी। जी।
माँ के गोद में 24 घंटे में जब एक बच्चा जन्म लेने के बाद में आता है तो 24 घंटे में 20 घंटा तो माँ के गोद में ही रहता है बच्चा।
जी।
माँ जो व्यवहार करती है, जो बोलती है, उसी को बच्चा सीखता है। फिर उसके बाद में दूसरा गुरु पिताजी है।
जी।
माँ जननी है, माँ गुरु है, इसीलिए माँ का महत्व भी है हमारे देश में।
जी। जी।
इसीलिए हर जगह पे हम हर जगह पे हर चीज को स्वीकार कर लेते हैं, मेरी माँ है।
जी।
हम धरती माँ भी बोलते हैं, हम भारत माँ भी बोलते हैं।
जी। जी।
तो ये हमारी बहुत बड़ी महानता इस देश की संस्कृति है। तो माँ ही हमारी प्रथम गुरु है, माँ हमारी जननी भी है, माँ हमारी गुरु है। तो हम कैसे कहें कि कोई एक जाति विशेष में, पंथ में कोई गुरु की मान्यता है? हर जगह पर है गुरु का महत्ता, हर जगह पे है, गुरु को हर जगह मान्यता मिली है।
जी यशवंत जी।
जी जी जी
जी सही कहा आपने, हर जगह महत्ता है गुरु की और माँ तो सबसे पहली गुरु होती है, हर किसी की होती है।
जी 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 जी
और आप बहुत ही मतलब आप जो भी पंक्तियाँ सुना रहे हैं वो सब में एक अच्छा, इतना अच्छा संदेश छिपा हुआ है।
जी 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 जी
मतलब हर पंक्ति, हर लाइन को अगर इंसान समझे तो कितना खूबसूरत हो जाए हमारा समाज।
जी जी जी
आप तो इसी के साथ इस कार्यक्रम को यहीं विराम देते हैं, समय हो चला है।
जी जी जी। जी जी।
तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे कार्यक्रम में आए और हमें इतना कुछ बताया गुरु घासीदास जी के बारे में, समाज मतलब सतनामी पंथ के बारे में, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
जी। जी। जी जी, आप हमें बुलाए इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जी जी।
तो आज की चर्चा में बस इतना ही। अगले हफ्ते फिर हाजिर होंगे एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।